So hello guys, welcome back to my channel अर्थशास्त्र की नगरी। सो गाइस, जैसे कि आपने थंबनेल के अंदर देख ही लिया है, आज मैं आपको जो है दो ऐसे बेस्ट sample paper के रिगार्डिंग बताने वाला हूं जिसको अगर आप अपने term 1 के बोर्ड एग्जाम के अंदर प्रिपेयर करके जाते हैं तो उस sample paper से क्वेश्चन आने के जो चांसेस हैं या उस टाइप के क्वेश्चन आने के जो चांसेस हैं वो कहीं ज़्यादा है। गाइज, मैंने आपको प्रीवियस वीडियो के अंदर जिसमें मैंने आपको ये बताया कि 10 दिन के अंदर आप अपनी economics को किस तरीके से ख़त्म कर सकते हो, उसमें मैंने आपको यही बताया है कि आपको जो है केवल दो sample paper करके जाने हैं जो कि बेस्ट है आपको economics के अंदर फुल में से फुल मार्क्स दिलाने के लिए। किस किस टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं, कैसे कैसे क्वेश्चन आ सकते हैं, और उस sample paper में से आप अपने प्री बोर्ड को अगर उससे कंपेयर करेंगे तो भाई आपको देखने के लिए मिलेगा कि कई सारे क्वेश्चन आपके जो हैं उस प्री बोर्ड के पेपर के अंदर और जो आपके इस sample paper को मैं आपको दिखा रहा हूं, कई सारे क्वेश्चन आपके जो हैं इस sample paper में से फंसे हैं। तो आपने अगर इस sample paper को नहीं किया है तो मेरे भाई आप इस sample paper को करके जाइए, क्योंकि इस sample paper में से एग्जाम में आने के जो चांस हैं वो कहीं ज़्यादा है। मैं आपको पहले कह रहा हूँ केवल दो sample paper आपको करने हैं। एक तो जो cbse का है वो तो आपको पता ही है, ठीक है, एक तो वो करना और एक और करना है, दो, केवल दो sample paper आपको करना है। ये बेस्ट है आपको economics के अंदर फुल में से फुल मार्क्स दिलाने के लिए। और जो दूसरा sample paper है, सबसे अच्छी बात क्या है, सबसे अच्छी बात यह है कि वो sample paper जो है हिंदी में है। मतलब आपको जो है जो cbse वाला sample paper है वो तो इंग्लिश में है, तो बच्चों को दिक्कत होती है कि सर इसको हिंदी में ट्रांसलेट करिए। तो जो दूसरा sample paper है वो ऑलरेडी हिंदी में, आपको जो है उसको ट्रांसलेट करने की भी जरूरत नहीं है। और सबसे अच्छी बात, मार्किंग स्कीम भी आपके पास जो है उसकी अवेलेबल होगी, तो आपको आंसर इसके क्या होंगे क्या नहीं होंगे वो भी आपको हिंदी में जो है वो भी आपको हिंदी में ही मैं आपको बताऊंगा कैसे आपको जो है कैसे आपको ये दोनों sample paper डाउनलोड करने हैं। और अगर आप चाहते हैं कि इस sample paper का सोल्यूशन दोनों का ही मैं इसकी वीडियो बना के डालूं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जो है बता सकते हैं। बस एक ही बात कहना चाहूंगा कि भाई आप जो है इसको हल्के में मत लीजिए। जो भी cbse sample paper डालता है उसके उसमें से क्वेश्चन आने के जो चांस है, आप किसी भी साल से कंपेयर कर लीजिए, 2020, 19, 18, 17, 16, किसी भी साल से आप कंपेयर कर लीजिए, आपको cbse ने हर साल sample paper डालता है, उसमें से कुछ ना कुछ पोर्शन सेम डिट्टो क्वेश्चन आपको एग्जाम में, बोर्ड के फाइनल एग्जाम में आपको देखने के लिए मिलता है। तो आपको क्या करना है, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बता रहा हूं कैसे आप जो है वो दूसरे वाले sample paper को डाउनलोड कर सकते हैं। बट फर्स्ट ऑफ ऑल बहुत ही ज्यादा ध्यान से देखेंगे, ठीक है, बहुत ही ज्यादा ध्यान से। फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं आपको बता रहा हूँ कौन से दो प्रिपेयर करने जाने हैं। देखिए, सबसे पहला जो है आपका जो है वही cbse वाला है। तो आप गूगल पे सर्च करेंगे CBSE sample paper class 12th, ठीक है, तो आपको एंटर कर देना है। और उसके बाद जो है सबसे पहले पहला ही जो लिंक आएगा आप यहाँ पे जो है क्लिक कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे आपको ये बहुत ही पहले ये cbse ने अपडेट कर रखा है और इसके रिगार्डिंग आपको बहुत ही अच्छे खासा पता है। यहाँ पे आप देख ही रहे हैं economics, यहाँ पे इसका ये sample paper है, ठीक है, और ये इसकी जो है मार्किंग स्कीम है, ठीक है। तो इसके आंसर भी आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। अगर आपको इसको डाउनलोड करना है, ठीक है, इसको क्लिक कर देंगे। इसके क्लिक करने के बाद बस इसकी दिक्कत क्या है, ये इंग्लिश में है, ठीक है। अगर आपको इसका हिंदी का वर्जन चाहिए तो मैंने इसको हिंदी में भी कन्वर्ट कर रखा है। प्लेलिस्ट के अंदर जो है, प्लेलिस्ट के अंदर ये पूरा का पूरा sample paper हिंदी में अवेलेबल है, तो आप इसको हिंदी में भी डाउनलोड कर सकते हैं। बट ऐसा कोई यार दिक्कत परेशानी वाली बात नहीं है। आप अगर इसको यार सॉल्यूशन क्वेश्चन का पढ़ के आपको यार इंग्लिश तो समझ आती है ना कि वो क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, आप 12th के स्टूडेंट हो, तो अगर आपको ये भी नहीं समझ आ रहा कि ये पूछ क्या रहा है, तो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है यार हिंदी में इसको कन्वर्ट करना, आप इसको इंग्लिश में भी सॉल्व कर सकते हैं। या डाउनलोड का दिख रहा है ऑप्शन, डाउनलोड पर क्लिक करेंगे, ये आपका डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है जी। इस sample paper को आप सबसे पहले प्रिपेयर करेंगे, कोई सा फालतू sample paper नहीं करना, आप ये वाला sample paper कीजिए। इसके अंदर आपको जो क्वेश्चन बताए गए हैं, इसके अंदर जो है गाइस आपके जो है टोटल 60 क्वेश्चन है। Assertion, reasoning, statement, true false, matching, MCQ and ये टेबल वगैरह सारी की सारी चीजें आपको इसके अंदर देखने के लिए मिलेंगी। जैसे आप खुद ही देख लो, ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है बजट का, ठीक है। प्री बोर्ड के अंदर आपने देखा है ना, लड़कियों वाले प्री बोर्ड के अंदर ऐसा क्वेश्चन आया है जिसके अंदर आपको ऐसी ही डिजिट दे रखी थी और वो पूछ रहा था जी बताइए राजस्व घाटा कितना है, राजकोषीय घाटा कितना है। तो भाई ये जो cbse के sample paper हैं, आपको इसको करके जाना है। सेम क्वेश्चन आपको डिट्टो, कोई चेंज नहीं, सेम क्वेश्चन आपको इसमें से देखने के लिए मिलेगा। तो मैं आपको सबसे पहले तो रिकमेंड करूंगा आप ये करके जाइए, ठीक है। 60 के 60 क्वेश्चन आपको इसके अंदर प्रिपेयर करके जाने हैं, ठीक है। कोई भी हो, ये ऐसे इसको हल्के में मत लेना, कहीं ये सोच रहे हो ये तो ग्राफ का ये आ गया 31, ये ग्राफ दिख रहा है, इसमें तो क्या क्वेश्चन आएगा, इसको तो हटा, ये तो कभी आएगा नहीं, और ये क्या आ गई ये तालिका, इसको हटा, ये तो कभी आएगा ही नहीं। जिस क्वेश्चन को आप इग्नोर करके जा रहे हो ना, ठीक है, ये बच्चे इसको छोड़ के चले जाते हैं कि ये तो ग्राफ है हटा, ये क्या आएगा, ये तो तालिका है हटा, ये क्या आएगा, है। और जैसे ये वाले क्वेश्चन आ गए, ये क्या बना हुआ है, ये तो आएगा ही नहीं कभी, हटा इसको। तो भाई जिसको आप कह रहे हो ना हटा, ये नहीं आएगा, तो वही आपको जो है पेपर में वही क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलेगा, ये गारंटीड है। जैसे अब जैसे ये क्वेश्चन है, मैंने बोला ये क्वेश्चन था ये वाला, तो बच्चे इसको छोड़ देगा कि ऐसा क्वेश्चन तो आएगा नहीं, हटा, यही आ जाएगा एग्जाम के अंदर। तो भाई आपको इसके अंदर जो ये 60 क्वेश्चन दिखाई दे रहे हैं, आपको इसको 60 के 60 क्वेश्चन को बहुत ही अच्छे से करके जाना है, ठीक है। इसका हिंदी वर्जन अवेलेबल है। इसकी मार्किंग स्कीम की बात करें तो इसकी मार्किंग स्कीम यहाँ पे है, यहाँ पे क्लिक कर देंगे, इसको डाउनलोड कर लेंगे, तो यहाँ से आप इसकी मार्किंग स्कीम डाउनलोड कर सकते हैं, किसका क्या आंसर है, 1 से लेके 1 से लेके 60 तक यहाँ सबके आंसर जो है, यहाँ सबके आंसर जो है आपको बताए गए हैं, ठीक है। तो ऐसा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप इसको इंग्लिश में भी कर सकते हैं। आपको यार इतनी हिंदी तो समझ में आ जानी चाहिए कि वो एग्जाम में जो है वो क्वेश्चन में जो है पूछ क्या रहा है, ठीक है। एक तो ये है, इसके बारे में आपको भली बात ही पता है। अब आती है दूसरे की, भाई मैं कह रहा हूँ एक और है, एक और है, एक और है, दूसरा कौन सा है, इसके बारे में आप सब अपडेटेड हैं, ठीक है। इसके बारे में आप सब अपडेटेड हैं और ये सब बच्चों ने पढ़ भी रखा है, लेकिन ये इंग्लिश में है। सबसे पहली बात तो एक मैं आपको दूसरा sample paper बता रहा हूँ, और ये जो sample paper है गाइस, ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है, मेरा यकीन मानिए ये sample paper बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है आपके लिए। इसमें से क्वेश्चन फंसेगा ही फंसेगा। आपको क्या करना है, लेकिन ये CBSE की वेबसाइट पे नहीं है, ठीक है। आपको क्या करना है, एजुकेशन डिपार्टमेंट जो है, एजुकेशन डिपार्टमेंट आपको डालना है, या ये भी आप सर्च कर सकते हो edustud.nic.in, ये आप सर्च कर सकते हो। एजुकेशन डिपार्टमेंट डालोगे, कुछ भी डालोगे, आप जो है इस वेबसाइट पर आ जाएंगे, ठीक है। अब बहुत ही ज़्यादा ध्यान से सुनना है, कहाँ जाना है आपको, कैसे आपको sample paper मिलेगा, बहुत ही ज़्यादा ध्यान से, ठीक है। आप इस वेबसाइट पे आ जाएंगे, एजुकेशन डिपार्टमेंट डालेंगे या ये भी डालेंगे तो आपका जो है इस वेबसाइट पे आप आ जाएंगे। अब आपको क्या करना है, अब आपको जो है इस वेबसाइट के बाद आपको आना है यहाँ पे आप देख रहे हैं अकेडमिक एंड एग्जामिनेशन। यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको जो है क्लिक कर देना है, अकेडमिक एंड स्टैंडर्ड पे क्लिक कर देंगे तो आप यहाँ पर आ जाएंगे। अब आपको कहाँ जाना है, यहाँ पे आने के बाद मैंने ये सब चेक कर चुका हूँ, ये आपको कहीं कुछ नहीं जाना, आपको सिर्फ यहाँ पे क्लिक कर देना है एग्जामिनेशन मटेरियल पे, ठीक है। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे एग्जामिनेशन मटेरियल पे, ठीक है जी। या आपने एग्जामिनेशन मटेरियल पे क्लिक किया, यहाँ आप देख रहे हैं एग्जामिनेशन मटेरियल, यहाँ आप देखेंगे question bank, blueprint, previous year, sample paper, active. ये गाइस सब आपको कुछ नहीं छेड़ना, मैं सब कुछ चेक कर चुका हूँ, यहाँ आपके लिए मतलब का कुछ भी नहीं मिलेगा, ठीक है। हम बात कर रहे हैं economics की। आपको क्या करना है, आपको जो है जैसे देखो, चलो आप कह रहे हो कोई क्वेश्चन बैंक मिल गया, मैं यहाँ क्लिक करता हूँ तो भाई यहाँ पे 10th class का है, ठीक है, 12th class का है, लेकिन केवल होम साइंस का है। तो अगर होम साइंस है आपके पास तो आपके लिए बढ़िया है, अगर नहीं है तो हिंदी मीडियम का भी है, इंग्लिश मीडियम का है, दोनों का है, लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो फिर छोड़ दीजिए, फिर बेकार है, ठीक है जी। ब्लू प्रिंट वगैरह ये सब छोड़िए, हमें कहाँ आना है, मैं आना है यहाँ, ये देख रहे हैं sample paper, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। अब बहुत ही ज़्यादा ध्यान से सुनेंगे, मैंने sample paper पे क्लिक करा, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं सैंपल क्वेश्चन पेपर्स, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है DOE class 9 to 12th और यहाँ पे लिखा हुआ है CBSE class 10th and 12th term 1 2021-22, ठीक है। और ये DOE class जो होती है ऑनलाइन, उसके लिए लिंक दे रखे हैं, उन 20-21 के, 18-19 के, तो ये ओल्ड है, यहाँ हमें कुछ नहीं करना। आपको क्या करना है, आपको जो है देखो, अगर जैसे हम इस पे पहले बात करते हैं CBSE class 10th and 12th term 1, अगर आप इस पे क्लिक करेंगे भाई class 12 का 2021 का, मैं इस पे अगर मैं क्लिक करता हूँ तो ये जो यहाँ पे ये जो sample paper है, तो गाइस ये तो वही वाला sample paper है जो मैं अभी यहाँ पे आपको बता रहा था, तो ये तो सेम सेम है, ठीक है, क्योंकि ये cbse का है तो ये तो cbse का, ये तो सेम सेम है। यहाँ नहीं आपको क्लिक करना, आपको क्लिक करना है यहाँ पे DOE जो क्लास 9 to 12, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ आ जाएंगे ओपन लिंक, इस लिंक को आप ओपन कर लीजिए, ठीक है। इस लिंक को जैसे ही आप करेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है practice paper with solution and value point. अब देखिए यहाँ पे ये आ गया क्लास 9th का आपको दे रखा है, 21-22 अपडेटेड है term 1 का, ठीक है, 9th का है, 10th का है। हम कौन सी कक्षा में है, हम है जी 11th का भी है गाइज यहाँ पे, ठीक है। अगर आप 11th में 11th का भी डाउनलोड कर सकते हैं, लेकिन हम है कक्षा 12वीं में। यहाँ पे आ जाइए class 12th 2021-22, मतलब कि अपडेटेड है बिल्कुल। और हमें किसका चाहिए गाइज, यहाँ पे आपको सबसे बढ़िया बात अकाउंटेंसी का मिल जाएगा, बिजनेस study का मिल जाएगा, economics का मिल जाएगा, इंग्लिश का मिल जाएगा, ज्योग्राफी का मिल जाएगा, Hindi, history, home science, math, physics, chemistry, pol science, sociology, Sanskrit, सारे अपडेटेड। अब मुझे कौन सा चाहिए, मुझे चाहिए economics का। आप क्या करेंगे, इस economics वाले पे क्लिक करेंगे और ये देखिए यहाँ पे आपको एक practice paper मिल गया 2021-22 class 12th और सब्जेक्ट है economics. गाइज ये जो practice paper है पूरा का पूरा हिंदी में है। सबसे बढ़िया बात क्या है, पूरा का पूरा हिंदी में है ये practice paper. और इस practice paper के बारे में मैं गारंटी हूँ आपको इसके practice paper के बारे में नहीं पता है कि ये practice paper यहाँ पर छुपा हुआ था इतनी अंदर। मैं गारंटीड हूँ, अगर आपको पता था तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और ये जो sample paper है ना, ये मत सोचना कि ये वाला है, ये वाला cbse वाला, ये नहीं है। ये आप इसके क्वेश्चन कंपेयर कर लीजिए और इसके क्वेश्चन कंपेयर कर लीजिएगा, दोनों ही डिफरेंट हैं, ठीक है, दोनों ही डिफरेंट हैं। इन ये क्वेश्चंस जो है इसमें 60 क्वेश्चन है और इसके अंदर ऐसे ऐसे क्वेश्चन है गाइज, एक से एक क्वेश्चन इसके अंदर है। और इसमें से आप प्री बोर्ड के क्वेश्चन को इसमें से कंपेयर कर लीजिएगा, प्री बोर्ड के क्वेश्चन को इसमें से कंपेयर कर लीजिएगा, आपको बहुत सारे क्वेश्चन इस sample paper में देखने के लिए मिलेंगे। तो भाई इसके अंदर कितने क्वेश्चन है, इसके अंदर क्वेश्चन है 60। कितने क्वेश्चन है इसके अंदर, इसके अंदर क्वेश्चन है 60 और उसके अंदर भी कितने हैं, उसके अंदर भी है 60। बढ़िया बात क्या है, इसमें आपको जो है हिंदी में मिल गए, ठीक है, हिंदी इंग्लिश दोनों में ही है, आपका दोनों में काम बन जाएगा। इसमें हिंदी में भी इंग्लिश में भी है, लेकिन वो जो cbse वाला है उसके अंदर केवल इंग्लिश इंग्लिश का है। ये जो है ना practice paper, इसके अंदर गाइस ऐसे ऐसे क्वेश्चन है, ऐसे ऐसे क्वेश्चन है जिसके अंदर आप चाहे प्री बोर्ड से कंपेयर कर लीजिए, चाहे किसी से भी कंपेयर कर लीजिए, आप अगर इसको करके जाते हैं, ये बहुत ही इफेक्टिव sample paper है मेरे एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंगली। जितने भी मैं क्वेश्चन देख रहा हूं और मैंने जो इसके अंदर क्वेश्चन देखे हैं, ठीक है, तो भाई ये बहुत ही इफेक्टिव है। चाहे इसके अंदर असर्शन, रीजनिंग, स्टेटमेंट, MCQ या कोई भी क्वेश्चन आप ले लीजिए, एक एक क्वेश्चन इसमें ऐसे ऐसे क्वेश्चन डाले गए हैं जो कि एग्जाम के point ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसकी एग्जाम में आने की जो पॉसिबिलिटी है वो कहीं ज़्यादा है गाइस। तो आपको क्या करना है, ये दोनों sample paper आपको जो है प्रिपेयर करने हैं, ठीक है। आज 60 और 60 कितने जाएंगे, 120 क्वेश्चन, 120 क्वेश्चन हो जाएंगे, जो कि आपके cbse का sample paper, ये भी cbse का ही मान लीजिए, ठीक है। दोनों 120 क्वेश्चन आपने पढ़ लिए और गारंटीड है आप उसको बोर्ड के एग्जाम में मिला लीजिएगा कि उन 120 क्वेश्चन में से जो आप 120 क्वेश्चन पढ़ के जा रहे हैं उसमें से आपके इसमें से कितने क्वेश्चन फंसे हैं। मैं कुछ कुछ क्वेश्चन तो डायरेक्ट ही फंस जाएंगे, कोई चेंज नहीं, लेकिन कुछ कुछ क्वेश्चन आप जब इसको पढ़ेंगे थोड़ा बहुत आगे पीछे हेर फेर हो सकती है, लेकिन क्वेश्चन जो है इसी में से आपको देखने के लिए मिलेगा, ये बात की श्योरिटी है। कुछ कुछ तो सीधे ही ऐसे आ जाएंगे कि पूरा ही डिट्टो ऐसे ही छप गया पूरा का पूरा, लेकिन कुछ कुछ क्वेश्चन जो है, कुछ कुछ क्वेश्चन जो है वो आपके, कुछ कुछ क्वेश्चन जो है वो आपके थोड़े अदल बदल सकते हैं, ठीक है। तो अब जब आप इसको पढ़ोगे तो आपको पता चल जाएगा इसमें क्या क्या क्वेश्चन है, किसमें क्या पूछ रहा है, ठीक है। तो ये आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन है, यहाँ से डाउनलोड हो जाएगा ये। और इसकी मार्किंग स्कीम की बात करें तो इसका आंसर भी है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। यहाँ देख रहे हो सोल्यूशन, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे और भाई ये हो गई इसकी मार्किंग स्कीम। मार्किंग स्कीम भी हिंदी में, लो जी मजे आ गए, पूरा का पूरा हिंदी में आपको सोल्यूशन मिल रहा है। sample paper है, practice paper है और मार्किंग स्कीम हिंदी में। और ये हो गया आपका पूरा का पूरा practice paper हिंदी में। आप इसको डाउनलोड कीजिए, इसकी प्रैक्टिस कीजिए। अगर आप चाहते हैं कि भाई इसका मैं बनाऊं, इसका सोल्यूशन बनाऊं, वैसे तो मार्किंग स्कीम है आप खुद कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको समझना है एक एक क्वेश्चन को कि भाई ये क्या पूछ रहा है, इसका आंसर यही क्यों है, ये क्यों नहीं है, अगर आप चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जो है ज़रूर बताइएगा कि आप जो है इसकी वीडियो बनाइए, क्योंकि मुझे पता है इसमें से क्वेश्चन फंसेगा, इतना मुझे पता है, ठीक है। और अगर आपके पास commerce के स्टूडेंट, आप अकाउंटेंसी का भी यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, बिजनेस study का आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, इंग्लिश है और arts के अगर बंदे, ज्योग्राफी है, हिस्ट्री है, मैथ्स है, होम साइंस है, फिजिकल एजुकेशन है और पोल साइंस है, कुछ भी है आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। एक तो यहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिए, एक practice paper ये और दूसरा cbse वाला आपने पहले ही कर रखा है। आप इन दोनों को प्रिपेयर कीजिए गाइज। मैं गारंटी हूँ 120 क्वेश्चन के अंदर मैं आपको पेपर के बाद जब economics का बोर्ड का पेपर होगा मैं आपको इसमें कंपेयर करके दिखाऊंगा कि भाई ये practice paper है और ये cbse का sample paper है और जो आपका बोर्ड का पेपर है कौन कौन सा क्वेश्चन इसमें से फंसा है डिट्टो का डिट्टो, और कौन सा क्वेश्चन थोड़ा आगे पीछे होके इसमें से फंसा है। आप इन दोनों को प्रिपेयर कर दीजिए। अगर आपके फुल में से फुल मार्क्स नहीं आते, ये कीजिए जो मैंने आपको बताया है 10 दिन के अंदर क्या करना है, एमसीक्यू, असर्शन, रीजन और बेसिक इंट्रो वगैरह वो सब कीजिए, ठीक है। आपको कोई मतलब कोई ये कह सकते हो माई का लाल नहीं रोक सकता economics के अंदर भाई फुल में से फुल मार्क्स लाने के लिए, इस बात की मेरी श्योरिटी है, ठीक है जी।
तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप इस वीडियो को प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर ज़रूर कीजिएगा, जो भी economics जिसके पास भी है, जो भी economics की प्रैक्टिस कर रहे हैं और भाई economics के अंदर फुल में से फुल मार्क्स जो है गेन करना चाहते हैं। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए have a good day, bye bye, take care.